आपने कभी बहती हुई नदी को ध्यान से देखा है वह बहुत ही तेजी से अपने औरिजन पॉइंट से बहना शुरू करती है उसका लक्षे बस अपनी मंजिल को प्राप्त करना होता है चाहे राश्ते में हजारों बादाए आए लेकिन वहरुक्ति कभी में नहीं है कुछ जगा उपर उसकी रफ्तार जरूर कम हो जाती है लेकिन वह बहना कभी भी नहीं छोड़ती वह अपनी सुरीली अवाज के साथ लगतार आगे बढ़ती रहती है और अपनी मंजिल को प्राप्त करने की कोशिश करती है दोस्तों यदि सोचो नदी बहना छोड़ गे तो क हम अपने लक्षे को प्राप्त करने के लिए लगतार आगे बढ़ते है कभी भी रुके ना चाहे हमारे रफ्तार कम हो जाए लेकिन अपने लक्षे को प्राप्त करने के लिए हम हर संभग कोशिश करे यदि कही रुके तो और सफलता हिश्चित है अपने मनपसंद लक्षे तक पहुशना कोई आसान कारें नहीं होता अगर यदी आसान होता तो हर कोई विक्ति सफल होता सफलता के रास्ते में बहुत से बाधाये आती है जो हमें रोकने की पूरी कोशिश करती है लेकिन हमारा कारें अपने लक्षे को प्राप्त करने के लिए हर संभब कोशिश करते रहना होता है जो लोग मन से कमजोर होते हैं जिनका confidence level कम होता है उन बाधाओं के आगे जुब जाते हैं और जीवन भर अपने आपको कोस्ते हैं लेकिन मजभूद लोग अपनी परिशानियों का सामना हस्ते हुए कर लेते हैं चाहे उनको टार्गेट तक पहुशने में थोड करने के लिए पहली शर्थ लगातार आगे बढ़ते रहना है लगातार घैती नदी ही अपनी मंजिल को प्राप्त कर सकती है समय हमेशे चलता रहता है इसलिए हर कोई विक्ति आज उसका गुलाम है हवा कभी भी नहीं रूपती इसलिए हवा के बीना जीवन संभब नहीं है संभून ब्रह्मार में अर्बोतारे है जो लगातार चलते रहते हैं कभी भी नहीं रूपते इसलिए आपको भी जीवन में हमेशा आगे बढ़ते रहना है बिना रुपके अपने लक्षे को प्राप्त करने की कोशिश करनी है तो आपकी सफलता जरूर हिश्चित है अपने लक्षे को प्राप्त करने के लिए हर कोशिश चुरू कर दे ताकि अपने जीवन में बिना रुके हर परिशानियों का सामना कर सके और अपने लक्षे को प्राप्त कर सके दोस्तों अगर आपको मेरी है वीडियो पसंद आये तो इसे जादा से जादा शेयर करें मेर वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू